हमने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है यूट्यूब पे जिसमें हमने बताया कि कैसे आप फार्मास्यूटिकल रॉ मटेरियल का, bulk drugs का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो बेसिकली लॉकडाउन में जो ज़्यादातर क्वेश्चन थे वो यही थे कि हम china से ज़्यादा रॉ मटेरियल क्यों import करते हैं, हम india में मैन्युफैक्चर क्यों नहीं कर सकते। उनमें पर्टिकुलरली मेरे एक दोस्त ने भी मेरा पॉइंट ऑफ व्यू वहाँ पे जानने की कोशिश करी थी। मेरे हिसाब से ऐसा क्या है कि हम china से import करते हैं और india में उस चीज़ को हम मैन्युफैक्चर नहीं कर सकते। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से अगर मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखता हूँ तो ऐसा नहीं है कि india के पास इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि हम raw material, active pharmaceutical ingredient को मैन्युफैक्चर नहीं कर सकते। बेसिकली हम कर सकते हैं, और अगर कुछ चीज़ें हमें सपोर्ट करती होती तो हमारे पास बहुत ही ज़्यादा प्लांट होते हैं रॉ मटेरियल के। बेसिकली कई फैक्टर है, उनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कॉस्ट इफेक्टिव, क्योंकि india में जो रॉ मटेरियल मैन्युफैक्चरर्स को जिस रेट पे मिल जाता है, जो china में जो रॉ मटेरियल होता है वो मैन्युफैक्चरर को जिस रेट पे मिल जाता है, तो कहीं कहीं तो किसी किसी रॉ मटेरियल में अगर हम india में उसको प्रिपेयर करते हैं तो हमारी कॉस्टिंग भी नहीं आती, जो कि एक मेन रीजन है जो ज्यादातर मैन्युफैक्चरर्स है कि जो china से जो रॉ मटेरियल import होता है उसको खरीदना ज्यादा पसंद करते हैं। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे लगा के देखते हैं तो वहां पे एक एक रुपए का, 10-10 पैसे का, 20-20 पैसे पे कंपटीशन होता है, उस पे आपके ऑर्डर कैंसिल हो जाते हैं। इतना ज्यादा रेट इफेक्टिव कंपटीशन होता है। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग में फिनिश गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग की भी बात करते हैं तो अगर उनको एक रॉ मटेरियल सस्ता मिल रहा है india में के कंपैरिजन में, उनको china में एक जो रॉ मटेरियल है वो बहुत ही ज्यादा सस्ता मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि 5%, 10% या 20% का फर्क है, कहीं कहीं में तो 50% का, 60% का, 100% तक का भी फर्क आ जाता है। क्योंकि ऐसा होता है कि एक रॉ मटेरियल जो china में है वो 600 रुपए केजी मिल रहा है, तो india में क्या वो 1100 रुपए केजी या 1200 रुपए केजी मिल रहा है, या दूसरी कंट्री से इम्पोर्टेड है। ये जो कॉस्ट इफेक्टिव बेस है ये बहुत ही ज्यादा मैटर करता है अगर हम मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे बात करते हैं, क्योंकि इससे कॉस्टिंग में बहुत ही बड़ा अंतर पैदा हो जाता है किसी भी फिनिश गुड की। तो ये मेरे हिसाब से ये एक बहुत बड़ा फैक्टर रहा है कि हमारी जो dependency है वो china से जो रॉ मटेरियल आता है, एक्टिव इंग्रेडिएंट्स आता है, उस पर ज्यादा बढ़ती गई। और बीच में मेरे को सुनने में आया था कि कुछ जो रॉ मटेरियल के प्लांट हैं वो बीच में बंद भी हुए थे india में। वो इसी वजह से हुई थी कि वो जो कॉस्ट आती है वो china से बहुत कम आ जाती है, तो हम वो कंपटीशन कर नहीं पाते हैं यहाँ पे रेट का, या तो फिर हमें सिर्फ एक्सपोर्ट पर डिपेंड रहना पड़ता है कि हम रॉ मटेरियल को एक्सपोर्ट करें। या कुछ केसेस में अगर क्वालिटी ज्यादा अच्छी है, china से इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं आ रही है, तो उसमें वो सेल आउट हो सकता है। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से जो कॉस्ट का जो डिफरेंस था, जो प्राइस का डिफरेंस है, वो ही मेन फैक्टर रहा है कि china का जो रॉ मटेरियल है वो ज़्यादा बिकता है और india में हम उसको मैन्युफैक्चर नहीं करते। क्योंकि कोई भी बिजनेस है तो वो प्रॉफिट पे डिपेंड करता है। अगर उसमें प्रॉफिट मिलता है, ये चीज़ मैंने लॉकडाउन में देखी है कि जब क्या कहते हैं जो फ्लिप कैप आती थी वो india में बहुत कम मैन्युफैक्चर होती थी, लेकिन साथ के साथ ही लोगों ने इतनी बोतलों की मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दी, इतने मास्क की मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दी, क्योंकि उनको लग रहा था कि इसमें बहुत ज़्यादा मार्जिन है, दिन के दिन फैक्ट्रियां शुरू कर दी। तो अगर रॉ मटेरियल में भी इतना मार्जिन मिलता है जितना फिनिश गुड्स में मिलता है या दूसरी चीजों में मिलता है, तो रॉ मटेरियल में भी मेरे को नहीं लगता कि इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं india में तो वो रॉ मटेरियल में हाथ नहीं डालती। तो सबसे बड़ा रीजन तो यही है कि india में जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आती है वो ज़्यादा आती है और उसके कंपेयर में जो china से रेडीमेड मटेरियल हमारे पास आ जाता है वो बहुत सस्ता आ जाता है। तो ये भी बहुत बड़ा कारण हो सकता है china की dependency पे कि हम china पे हमें रॉ मटेरियल के लिए आज के टाइम में डिपेंड होना पड़ रहा है।